गुड मॉर्निंग मैं रूप सर। आज आपके लिए आया हूँ इकोनॉमिक्स का पेपर नंबर तीन का भाग दूसरे में जो इकोनॉमिक्स है, उसमें टॉपिक नंबर सेवन पॉइंट तीन। तो स्टूडेंट्स इस वाले टॉपिक्स में कई टॉपिक्स जुड़े हुए हैं। जैसे स्टॉक मार्केट भी है, बैंकिंग प्रणाली भी है, फाइनेंशियल जो सुधार हुए वो उसमें क्या है, इंडस्ट्रियल सुधार क्या है और आर्थिक सुधार क्या है। आर्थिक सुधार के अंतर्गत एक भाग और है, उदारीकरण, निजीकरण, वैश्वीकरण, वो हमारा 7.4 टॉपिक्स है। तो आज हम फ़र्स्ट टॉपिक जो हमारा है आर्थिक सुधार ही हम आज अध्ययन करेंगे वाले टॉपिक को। और इस टॉपिक के भाग में जो अपना 7.4 है तो उसको भी समझना ज़रूरी होगा इसी भाग के अंतर्गत। तो अपना 7.3 और 7.4 एक साथ करेंगे अपन इसको, क्योंकि 7.3 में कई हद तक 7.4 का भाग आना है। तो ये जो टॉपिक है कम से कम तीन दिन चलने वाला है। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही अब मैंने एक चीज और की है कि अब जो मैं अपने डिस्क्रिप्शन ग्रुप में एक लिंक जोड़ रहा हूँ, उसमें सभी ग्रुपों में इसकी पीडीएफ फ़ाइल दूँगा आपको, जिससे आपको क्वेश्चन लिखने में आसानी होगी। पहली चीज, आर्थिक सुधार क्या था? अर्थव्यवस्था के विभिन्न क्षेत्रों में नीतिगत परिवर्तन से इसका था, जिसके दौरान अर्थव्यवस्था में विद्यमान विसंगतियों को दूर किया गया। इन सुधारों का उद्देश्य विकास वृद्धि के साथ अर्थव्यवस्था को स्थिरता प्रदान करना था। इसी को ध्यान में रखकर भारत सरकार ने कई आर्थिक सुधार प्रारंभ किए, जिसे हम नई आर्थिक नीतियों के नाम से जानते हैं। आवश्यकता क्यों पड़ी उस समय में इस चीज की? तो विकासात्मक खर्चों में वृद्धि के कारण राज्य कोषीय घाटा बढ़ गया। साथ ही प्रतिकूल भुगतान संतुलन हुआ, जिससे चालू खाते में बढ़ावा मिला। खाड़ी के जो खाड़ी संकट था, जिससे पेट्रोल डीजल की कीमत बढ़ गई और हमारा आयात का बिल भी बढ़ चुका था। विदेशी विनिमय भंडार में मुद्रा की कमी हो चुकी थी। घाटे की वित्तीय व्यवस्था के कारण मुद्रास्फीति का जो थी वो भी बहुत तेज गति से चल रही थी। सार्वजनिक क्षेत्र के असंतोषजनक निस्तारण। इस प्रकार अर्थव्यवस्था जो भारतीय अर्थव्यवस्था थी काफी गंभीर परिणामों से गुजर रही थी।
और इसी को देखो 1990 में तो ये स्थिति आ गई थी हमारे देश में कि एक सप्ताह तक ही, ही आयात का भुगतान बचा था। फिर हमने 200 टन सोना गिरवी रखना पड़ा और उस समय तत्कालीन और दूरगामी चुनौती को निपटने के लिए नवीन सुधार किए। और इस समय हमें वर्ल्ड बैंक और विश्व बैंक ने हमें ऋण भी दिया। इस ऋण के लिए उन्होंने कुछ कंडीशन रखी जो इनमें प्रमुख कंडीशन है, जो अपन सुधार बोले वो अब एक एक से करते हैं। पहले आई हमारी औद्योगिक औद्योगिक लाइसेंस को समाप्त करना। उन्नीस के अनुसार लाइसेंस प्रक्रिया को सबसे पहले उधार बनाया गया और अठारह उद्योगों की एक सूची जारी की गई जिसका लाइसेंस लेना अनिवार्य था। वर्तमान में केवल पाँच में ही अपन को लाइसेंस की ज़रूरत है, जैसे अल्कोहल युक्त पेय पदार्थ, तंबाकू, सिगरेट से संबंधित, इलेक्ट्रॉनिक आइटम और रक्षा से संबंधित, विस्फोटक पदार्थ और जोखिम वाले रसायन। उद्योगों को अनारक्षित करना, ये दूसरा था जिसमें सार्वजनिक तीन उद्योगों को ही आरक्षित रखा गया और सबको अनारक्षित कर दिए, रेल, परमाणु और हाइड्रोसोनिक एसिड। ये तीन प्रकार से हमें उद्योग को अनारक्षित करना था। फिर था एमआरटीपी एक्ट की समाप्ति। जिन कंपनियों की संपत्ति 100 करोड़ रुपए से अधिक थी उन्हें एमआरटी कंपनी कहा जाता था। इसके रावण समिति ने इसकी समाप्त करने की सिफारिश पर एक भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग का गठन किया। और चौथा पॉइंट है हमारा फेमा द्वारा फेरा का प्रतिस्थापन। विदेशी व्यापार और भुगतान को की सुगम बनाने, पूंजी और निवेश के अंतर प्रभाव को बढ़ाने के लिए फेरा अधिनियम की जगह फेमा लाया गया। पांचवा पॉइंट है हमारा विदेशी निवेश को प्रोत्साहन। बंद अर्थव्यवस्था को खुली अर्थव्यवस्था में बनाने के लिए औद्योगिक नीति में विदेशी निवेश के प्रति नीति अब उदार नीति हमने अपनाई। वर्तमान में चार क्षेत्रों को छोड़कर सभी क्षेत्रों में विदेशी निवेश की अनुमति दी गई है। सार्वजनिक उद्योगों को प्रतिस्पर्धी बनाना, इसके लिए उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण मॉडल अपनाने के बाद सरकार के लिए आवश्यक हो गया कि सार्वजनिक उद्योग को पेशेवर बनाए और निजी क्षेत्रों द्वारा उत्पन्न प्रतिस्पर्धा का सामना करने के लिए अधिक से अधिक वित्तीय स्वायत्तता दी जाए। वर्तमान में तीन वर्गों को में हम सार्वजनिक उद्योग को बांटकर पढ़ते हैं, मिनी रतन, नवरत्न और महारत्न। अब देखो यहाँ छह पॉइंट तो आपके क्वेश्चन आर्थिक सुधार में हुए, साथ ही ये तीन पॉइंट जो है उदारीकरण, वैश्वीकरण, निजीकरण। अगर ये क्वेश्चन पूछा कि आर्थिक सुधार क्या हुए तो आप ये छह पॉइंट और प्लस तीन पॉइंट ये, तो इनकी डेफिनेशन देंगे और इनके लाभ बताएँगे। ठीक है, अगर ये 7.4 में आया कि उदारीकरण समझाइए, तो हम 7.4 को पूरा पढ़ रहे हैं उदारीकरण को, तो आप अपने को उसमें शॉर्ट क्वेश्चन इसमें कर सकते हैं आप कन्वर्ट। मैं बता दूँगा कहाँ से शॉर्ट रखना है।
पहले तो उदारीकरण क्या होता है, इसको अपन कर लेते हैं, यानी लिबराइजेशन। अर्थव्यवस्था के विभिन्न क्षेत्र में लगे हुए नियंत्रणों को समाप्त कर, यानी जो पहले से रूल रेगुलेशन बने थे उनकी नीतियों को उदार करना। साथ ही हम दूसरी डेफिनेशन सिंपल ले सकते हैं, एक और है, तीन डेफिनेशन दूँगा, तीन नंबर के हिसाब से भी ये क्वेश्चन बनता है। उदारीकरण से आज से आर्थिक क्षेत्र से संबंधित कानून और दिशा निर्देशों में बदलाव करना तथा उन्हें लोचशील और उदार बनाना, आर्थिक क्रियाओं में सरकारी हस्तक्षेप को कम करना, और फिर है बुनियादी प्रतिस्पर्धा तथा हस्तक्षेप पर आधारित है। तीसरी डेफिनेशन उदारीकरण की इसमें एक और है, उदारीकरण से तात्पर्य सरकार की आयात और निर्यात निधि, लाइसेंस प्रणाली और दूसरे अन्य प्रतिबंधों से अर्थव्यवस्था अर्थव्यवस्था को मुक्त करना उदारीकरण कहलाता है। इसके तहत उन्नीस सौ इक्यानवे में अनेक सुधारवादी नीतियों को शुरू किया गया, जैसे कर सुधार, विदेशी विनिमय बाजार संबंधी सुधार, दूसरे अन्य उदार कानून बनाकर देश की अर्थव्यवस्था का उदारीकरण किया गया। तो तीन डेफिनेशन आपको जो इजी लगे, तीन नंबर की जो पहली डेफिनेशन थी बहुत इजी थी, उनको तीन नंबर में आप यूज कर सकते हैं। ठीक, अब इसका हम पर क्या परिणाम पड़ता है, उदार क्या क्या आर्थिक सुधार किए हम वो देखते हैं। ये आपको डेफिनेशन के साथ ये तीन नंबर अगर वो क्वेश्चन उसमें आता है तो उसके आर्थिक सुधार के अंतर्गत निम्न सुधार किए तो सारे नाम लिख दिया प्लस डेफिनेशन। पहला चीज है औद्योगिक लाइसेंस प्रणाली का उन्मूलन किया गया, सार्वजनिक क्षेत्र का संकुचन किया गया, उत्पादन के क्षेत्रों से आरक्षण हटाए जाना, पूंजीगत वस्तु के आयात की स्वतंत्रता, एमआरटी के एमआरटीपी के स्थान पर राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा आयोग का गठन। उदारीकरण के परिणाम, आर्थिक समृद्धि दर बढ़ी, वैश्विक अर्थव्यवस्था के साथ समेकित क्रिया बढ़ी, अर्थव्यवस्था में उत्पादकता, कार्य कुशलता, दक्षता और प्रतिस्पर्धात्मकता में वृद्धि हुई, वित्तीय क्षेत्र में गतिशीलता और निजीकरण को बढ़ावा मिला। अब क्वेश्चन है हमारा, एक अलग से भी छह नंबर का क्वेश्चन आ सकता है, निजीकरण क्या है। एक तो छह नंबर के हिसाब से क्वेश्चन अपन ने लिखा है। निजीकरण में अगर इसी जो क्वेश्चन अपना था आर्थिक सुधार में निजीकरण को लिखना हो तो सिंपल डेफिनेशन देंगे और उसका लाभ निजीकरण में क्या क्या चेंजेस किए। जब सार्वजनिक क्षेत्र में संचालित किसी उपक्रम या उद्योग की संपत्तियाँ, कारोबार तथा कर्मचारी की सेवाएँ सरकार द्वारा किसी निजी व्यवसायी क्षेत्र के उपक्रम को हस्तांतरित कर दी जाए तो इस आर्थिक प्रक्रिया को निजीकरण कहते हैं।
अब एक और डेफिनेशन, निजीकरण से आपसे सभी प्रकार की वाणिज्यिकीय गतिविधि से सार्वजनिक उपक्रम को वापस लेते हुए इसके प्रबंधन और स्वामित्व को निजी क्षेत्र को सौंपने से है। सरकार इसका क्रियान्वयन विनिवेश, अनारक्षण एवं प्रतिराष्ट्रीयकरण द्वारा करती है। सरकार भूमिका या सार्वजनिक उपक्रम के स्वामित्व प्रबंधन का सरकार द्वारा त्याग करना ही निजीकरण कहलाता है। विनिवेश की प्रक्रिया उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद सरकार ने अपनी भूमिका को कम किया और निजीकरण को बढ़ा। दो डेफिनेशन बताई, तीसरी जो सबसे सिंपल डेफिनेशन है वो अब मैं बता रहा हूं फिर से आपको। सरकार के बंद एवं घाटे के उद्योगों को निजी हाथों में सौंपना ही निजीकरण कहलाता है। निजीकरण की हमें आवश्यकता क्यों पड़ती है? आर्थिक सुधार के पूर्व काल तक सार्वजनिक उपक्रमों के निष्पादन संबंधी बहुत सी समस्याएँ उत्पन्न हुई, जिसके कारण उत्पादकता में अपर्याप्त वृद्धि, घटिया प्रोजेक्ट प्रबंधन, स्टाफ की आवश्यकता से अधिक तकनीक, उन्नयन की कमी, नौकरशाही, भ्रष्टाचार, लाल फीताशाही आदि समस्याओं से निपटने के लिए निजी क्षेत्र को प्रोत्साहन देना प्रारंभ किया गया। फिर है सार्वजनिक में अब इसमें निम्न प्रावधान क्या थे निजी में? सार्वजनिक उद्योग को बहुत अधिक प्रबंधीय खयांतन या स्वच्छता वर्ड स्वच्छता दी जाएगी। बजटीय समर्थन क्रमिक रूप से घटाए जाएँगे। बाजार संतुलन के लिए निजी क्षेत्र को बढ़ावा तथा कुछ चुने उद्योग में पूंजी विनिवेश। ऐसे में सार्वजनिक उद्यम को जीर्ण रूप से बीमार हैं, उनकी पुनर्स्थापना के लिए औद्योगिक एवं वित्तीय पुनर्निर्माण बोर्ड को सौंप देना। श्रमिकों के हितों की रक्षा के लिए सामाजिक सुरक्षा प्रक्रिया कायम की जाए। सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी के बोर्डों को अधिक व्यावसायिक बनाया जाएगा। अब आगे देखते हैं इसमें निजीकरण के घटक। सार्वजनिक क्षेत्र का संकुचन करना, सार्वजनिक क्षेत्र के उद्गमों में सरकार का विनिवेश करना, सार्वजनिक क्षेत्र के उद्गमों के शेयरों की बिक्री और विनिवेश, निजी क्षेत्र का कुल निवेश अधिक भाग। निजीकरण से हमें लाभ क्या हुआ? उच्च उत्पादन और उत्पादकता, घरेलू और वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मक वातावरण बना, आधुनिकीकरण, उत्पादन में विविधता, उपभोग संप्रभुता में आया। हानि क्या हुई? समाज का कल्याण में कमी आई, आर्थिक उपनिवेश, उपभोक्तावाद को बढ़ावा मिला। ये पहला टॉपिक है हमारा, इसका फर्स्ट भाग है 7.3 का। कल हम इसका आगे का भाग लेके आएँगे। तो जो एक और और जो vyapam की वैकेंसी आई उनको देखते हुए एमपी का आज का हमारा नया टॉपिक लोक गायन पढ़ेंगे आज हम। और इसके आगे जो मध्य प्रदेश के टॉपिक चलते रहेंगे अपने, आज के लिए इतना ही। जय हिंद।